अगर आप साथ में नहीं ले जाएंगे तो vellore में cmc hospital में आप एंट्री नहीं कर पाएंगे, ठीक है, आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगा। गुड इवनिंग एवरीवन, उम्मीद है कि आप सब बहुत ज़्यादा अच्छा होंगे। सो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अंजन महांती और आप देख रहे हैं medical solver YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो पर हम बात करने वाले हैं कोविड नाइन्टीन ओमिक्रॉन वेरिएंट का इस सिचुएशन में vellore में cmc hospital की तरफ से एक बहुत ही ज़्यादा बैड न्यूज़ आया है और इस बैड न्यूज़ को आपको ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देना है, आपको सब कुछ बारीकी से समझना भी है। सो कौन सा बैड न्यूज़ है आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप सारा कुछ बारीकी से समझाऊंगा आज के इस वीडियो पर। वीडियो बहुत ही वाइटल होने वाला है, इसलिए आज के इस वीडियो को आप बिना स्किप के कॉम्प्लीटली वॉच कीजिएगा, तभी आप लोगों को एक एक बात स्टेप बाय स्टेप समझ में आ जाएगा, ठीक है। शुरू करने से पहले फ्रेंड्स एक ही बात बोलना चाहूँगा कि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों को vellore में cmc hospital रिलेटेड, चेन्नई में Apollo hospital related and medical related हर तरह का हेल्पफुल इंफॉर्मेटिव वीडियोज आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों को पता ही है कि कोविड नाइन्टीन का भी थर्ड स्टेज चल रहा है और इस थर्ड स्टेज में कोविड नाइन्टीन का एक बिल्कुल नया वेरिएंट आ गया है, ओमिक्रॉन वेरिएंट, जो कि आप लोगों को पता ही है। उस वेरिएंट बहुत ही खतरनाक है, बहुत तेज़ी से संक्रमित कर रहा है, बहुत तेज़ी से बढ़ भी रहा है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग परेशान भी है। लेकिन कोविड नाइन्टीन का इस सिचुएशन में vellore में cmc hospital की तरफ से एक बहुत ही ज़्यादा बैड न्यूज़ आ गया है। सो कौन सा वो न्यूज़ है मैं आप लोगों को अभी बताता हूँ। सो सबसे पहले हम इंडियन पेशेंट के बारे में बात करेंगे, ठीक है। अगर आप इंडियन पेशेंट है, इंडियन का रेसिडेंट है, इंडिया में रहने वाले हैं, तो आप लोगों को vellore में cmc hospital में जाने से पहले कोविड नाइन्टीन का वैक्सीनेशन का दोनों डोज कंप्लीट होना चाहिए, उसका वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट होना चाहिए, कुछ इस तरह का आपको साथ में ले जाना है। अगर आप इस तरह का सर्टिफिकेट अगर आप साथ में नहीं ले जाएंगे तो vellore में cmc hospital में आप एंट्री नहीं कर पाएंगे, ठीक है, आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगा। और अगर आप ट्रैवलिंग करते हैं प्लेन की द्वारा, फ्लाइट के द्वारा अगर आप ट्रैवलिंग करते हैं, ट्रैवलिंग करते समय भी किसी किसी स्टेट से स्टेट के द्वारा चेकिंग होता है, यानी कि कोविड नाइन्टीन का वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट चेकिंग होता है और, और वहाँ पर आप फंस सकते हैं। इसलिए अगर आप साथ में कोविड नाइन्टीन का वैक्सीनेशन का दोनों डोज कंप्लीट होना चाहिए, कुछ इस तरह का सर्टिफिकेट अगर आप साथ में ले जाए तो सबसे ज़्यादा अच्छा होगा। और अगर आप देखिए vellore में cmc hospital में अभी के टाइम कोविड नाइन्टीन का टेस्ट रिपोर्ट अभी चेकिंग नहीं हो रहा है, ठीक है। अगर आप साथ में कोविड नाइन्टीन का टेस्ट रिपोर्ट साथ में नहीं ले जाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आप ट्रैवलिंग करते हैं, जब ट्रैवलिंग करते समय किसी किसी स्टेट में अगर चेकिंग होता है, ट्रेन के द्वारा, फ्लाइट के द्वारा चेकिंग होता है, तो वहाँ पर आप फंस सकते हैं। इसलिए सबसे जो बेस्ट तरीका है, अगर आप साथ में कोविड नाइन्टीन का टेस्ट रिपोर्ट अगर आप साथ में ले जाए तो सबसे ज़्यादा अच्छा होगा। और साथ में आपको आईडी प्रूफ ही ले जाना है, जैसे कि voter card, Aadhaar card, PAN card आप लोगों को साथ में ले जाना है, जो कि सबसे ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है। सो इंडिया का जो पेशेंट है, कुल मिला के ये बात है कि आप लोगों को कोविड नाइन्टीन का वैक्सीनेशन का दोनों डोज कंप्लीट होना चाहिए, कुछ इस तरह का सर्टिफिकेट ले जाना है। कोविड नाइन्टीन का टेस्ट रिपोर्ट आप लोगों को साथ में ले जाना है और आईडी प्रूफ आप लोगों को साथ में ले जाना है। उसके बाद आप vellore में cmc hospital में डॉक्टर को दिखा पाएंगे। और देखिए अभी हम बात करेंगे इंटरनेशनल पेशेंट के बारे में, यानी कि इंडिया का बाहर का जितना सारा कंट्री है, जैसे कि बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान, कुछ इस तरह का कंट्री है, उस कंट्री के लिए भी बहुत ज़्यादा बैड न्यूज़ है। उन सारा पेशेंट देखिए, अगर आप इंडिया से बाहर का कंट्री का पेशेंट है, अगर आप इंडिया में आना चाहते हैं, vellore में cmc hospital में डॉक्टर को दिखाना चाहते हैं, तो आप लोगों को साथ में कोविड नाइन्टीन का वैक्सीनेशन का दोनों डोज कंप्लीट होना चाहिए। कुछ इस तरह का सर्टिफिकेट आप लोगों को साथ में ले आना है। उसके बाद कोविड नाइन्टीन का टेस्ट रिपोर्ट आप लोगों को साथ में लेना ले आना है। उसके बाद vellore में cmc hospital में पहुंच जाने के बाद आप लोगों को seven days quarantine, home quarantine होना चाहिए। यानी कि vellore में यहाँ पर पहुंच जाने के बाद आप लोगों को सात दिन के लिए होम क्वारंटीन होना चाहिए। उसके बाद आप vellore में cmc hospital में विजिट कर पाएंगे, नहीं तो आप नहीं विजिट कर पाएंगे। देखिए अगर आप इंटरनेशनल पेशेंट है, इंडिया का बाहर का कंट्री का पेशेंट है, जैसे कि बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल का पेशेंट है, अगर आप vellore में cmc hospital में इंडिया में आना चाहते हैं और vellore में cmc hospital में डॉक्टर को दिखाना चाहते हैं, तो आप लोगों को साथ में मेडिकल वीसा और पासपोर्ट, इन दोनों चीज़ आप लोगों को साथ में ले आना चाहिए। देखिए वैसे भी मेडिकल वीसा और पासपोर्ट अगर आप नहीं ले पाएंगे तो vellore में cmc hospital में आप डॉक्टर को तो दिखा पाएंगे, लेकिन अगर आप लोगों का कोई सर्जरी रिलेटेड प्रॉब्लम है, अगर आप लोगों को कोई इमरजेंसी प्रॉब्लम है, एडमिट करवाना है पेशेंट को, तो वहाँ पर आप लोगों का चेकिंग होगा और वहाँ पर आप फंस सकते हैं। इसलिए जो इंटरनेशनल पेशेंट है उनके लिए मैं बोल रहा हूँ कि अगर आप vellore में cmc hospital में आना चाहते हैं तो आप लोगों को साथ में आ, सारा चीज़ें ले आना है, जैसे कि कोविड नाइन्टीन का वैक्सीनेशन का दोनों डोज होना चाहिए, कुछ इस तरह का सर्टिफिकेट, कोविड वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट, सेवन डेज होम क्वारंटीन होना चाहिए। उसके बाद साथ में मेडिकल वीसा और पासपोर्ट आप लोगों को साथ में ले आना है। उसके बाद आप vellore में cmc hospital में डॉक्टर को दिखा पाएंगे, ठीक है। और देखिए जिन सारा पेशेंट इंटरनेशनल पेशेंट हो, चाहे इंडिया का पेशेंट हो, यानी कि इंडिया का बाहर का कंट्री का पेशेंट हो या तो फिर इंडिया का अंदर का पेशेंट हो, उन सारा पेशेंट अगर vellore में cmc hospital में आना चाहते हैं, अगर आप लोगों का ऑनलाइन अपॉइंटमेंट पहले से कंप्लीट हो चुका है और अगर आप वेट कर रहे हैं, यानी कि डेट को चेंज कर दिया है, डेट को चेंज करने के बाद आप vellore में cmc hospital में आना चाहते हैं तो आप बिल्कुल आ सकते हैं। अभी के टाइम कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अभी के टाइम vellore में cmc hospital में ऑनलाइन अपॉइंटमेंट चालू हो गया है और आप बहुत ही आसानी से vellore में cmc hospital में आके डॉक्टर को विजिट कर पाएंगे, ठीक है। और जिन सारा पेशेंट बहुत ज़्यादा इमरजेंसी है, ज़्यादा से ज़्यादा पेशेंट को एडमिट करना चाहिए, बहुत ज़्यादा वाइटल केस है, और अगर आप vellore में cmc hospital में ऑफलाइन आके अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो अभी ले पाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। यानी कि जिन सारा ऑनलाइन अपॉइंटमेंट, चाहे ऑनलाइन अपॉइंटमेंट हो या तो फिर ऑफलाइन अपॉइंटमेंट हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी के टाइम vellore में cmc hospital में आप बहुत ही आसानी से आ सकते हैं और आप डॉक्टर को दिखा सकते हैं, ठीक है। सो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आज के इस वीडियो में आप लोगों को सब कुछ मैंने बारीकी से समझा है और सारा कुछ आप लोगों को समझ में भी आ गया होगा। और फ्रेंड्स अगर इस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अगर इसके बारे में फिर भी आप लोगों को कोई कन्फ्यूजन होता है तो आप इसी वीडियो का कमेंट बॉक्स में जाके आप हमें कमेंट करें, मैं कोशिश करूंगा उसका रिप्लाई देने में। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे क्लिक करें, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों को vellore में CMC hospital रिलेटेड, चेन्नई में Apollo hospital related and medical related हर तरह का हेल्पफुल इंफॉर्मेटिव वीडियोज आप लोगों को देखने को मिलेगा। और फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि मेरे साथ चैट की द्वारा बातें करना चाहते हैं तो आप हमारा इंस्टाग्राम आईडी को जरूर से जरूर फॉलो कर लीजिएगा। इंस्टाग्राम का आईडी है at the rate medical solver और इंस्टाग्राम का लिंक मैंने इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दी है, वहां पर जाके आप इंस्टाग्राम को जरूर से जरूर फॉलो कर लीजिएगा। यहाँ पर हो सकता है कि आपके साथ चैट की द्वारा बातें हो सकता है और आप लोगों का जिस तरह का प्रॉब्लम है वो आप बता सकते हैं, मैं पूरा का पूरा कोशिश करूंगा उसका रिप्लाई देने में, ठीक है। जाने से पहले फ्रेंड्स एक ही बात बोलना चाहूँगा कि आप लोगों को पता है कि कोविड नाइन्टीन का भी थर्ड स्टेज चल रहा है और ओमिक्रॉन वेरिएंट आ गया है। इस कोविड नाइन्टीन का सिचुएशन में आप लोगों को कोविड नाइन्टीन का गाइडलाइंस को ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो करना चाहिए। कोविड नाइन्टीन का प्रोटोकॉल को आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मेंटेनेंस करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा मास्क को यूज़ करें, हैंड वॉश करें, हैंड सैनिटाइज करें, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेनेंस करें। एंड अभी तक अगर आपने कोविड नाइन्टीन का वैक्सीनेशन नहीं लिया है तो कोविड का वैक्सीनेशन ले लीजिए, क्योंकि कोविड का वैक्सीनेशन लेना बहुत ही ज़रूरी है, वो भी दोनों डोज लेना बहुत ही ज़रूरी है। और अगर आप लोगों का दोनों डोज कंप्लीट हो गया है तो आप लोग बूस्टर डोज ले लीजिए, क्योंकि बूस्टर डोज लेना भी बहुत ही कंपलसरी है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much and thanks for watching.